Hello guys welcome to Charapona Charapona में आप सबका फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों, आखिर में मुंबई पे एक माफिया राज चल रहा है जो कि हम सब किसी को पता चल चुका है। सुशांत सिंह राजपूत के रिलेटेड कुछ भी जो हो, उन लोगों के लाइफ को डेंजर में डाला जा रहा है। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है मिस्टर गणेश हिवरकर जी, जो कि सुशांत सिंह राजपूत का दोस्त है। तो अब पॉइंट यह है कि कुछ दिन पहले उनके ऊपर अटैक किया गया था, चार जन मिलके उनके ऊपर अचानक अटैक किए थे। तो कुछ दिन पहले उनके ऊपर अटैक किया गया था, जो कि उन्होंने ट्वीट करके सबके सामने वो ट्वीट डाल दिया। और उनका सबसे बड़ी है एक काम ही ये है कि जो भी घटना हो रहा है वो ट्वीट कर दे रहे हैं डायरेक्टली, ताकि सब लोगों को पता चले कि आखिर में उनके साथ क्या हो रहा है। तो गणेश जी ने ट्वीट के माध्यम से सबको जानकारी दिया था कि चार जन मिलके उनके ऊपर अटैक किया है। उसके बाद ये जो बातें हैं, ये बातें सुन के कहीं ना कहीं लग रहा है कि कोई सिनेमा देख रहे हैं हम बैठ के, कि जब उन्होंने पुलिस के पास गए थे तो पुलिस ने उनको बाला साहेब ट्रॉमा केयर हॉस्पिटल में लेके गए थे और वहां जाके उनको इंजेक्शन दे दिया। और किस बात का इंजेक्शन दे दिया, इसके रिगार्डिंग महाराष्ट्र सरकार को छानबीन करना चाहिए, पर नहीं, वो छानबीन नहीं होगा क्योंकि ये सुशांत सिंह राजपूत के साथ रिलेटेड केस जो है, तो जिसके कारण इसके ऊपर कोई भी छानबीन नहीं होगा। और जिसके लिए मैं कह सकता हूं कि गणेश जी को भी लग गया कि महाराष्ट्र से मुझे कोई हेल्प तो मिलने वाला है नहीं, तो जिसके कारण उन्होंने कुछ देर पहले और एक ट्वीट किया और उस ट्वीट में उन्होंने ये कहा कि मेरा लाइफ डेंजर में है तो मुझे बचा लीजिए। और इसके बाद उन्होंने ये टैग किया है अमित शाह और हमारी पीएम मिस्टर नरेंद्र मोदी जी को। तो मतलब ये जो ट्वीट है, ये ट्वीट देख के कोई भी समझ जाएगा कि कोई आदमी कितना बेबस हो सकते हैं, कितना हेल्पलेस हो सकते हैं। जिसके बाद उन्होंने ये ट्वीट किया कि अभी तो मुझे पीएम के अलावा और कोई बचा ही नहीं पाएगा। और इस केस में सबसे बड़ी क्वेश्चन मार्क तो यह है कि किसी भी कारण के वजह से सुशांत सिंह राजपूत के रिलेटेड कोई भी कारण हो, सबको घुसाया जा रहा है वो बाला साहेब ठाकरे वाला हॉस्पिटल में ही। किसी को कूपर जो है वो भी बाला साहेब का है, और ये जो बाला साहेब ट्रॉमा केयर है ये भी बाला साहेब ठाकरे हॉस्पिटल है। तो ये जो है ये हॉस्पिटल का शायद किसी अड्डा खाना या फिर उन लोगों का रिसर्च सेंटर ज्यादा बन चुका है। तो इसके पीछे एक बहुत बड़ा स्टोरी होगा और पता नहीं कि सुशांत सिंह राजपूत के साथ रिलेट होने के लिए क्या गणेश जी के ऊपर अटैक किया जा रहा है या फिर गणेश जी का पर्सनल निजी जीवन में कुछ हो सकते हैं, तो इसके ऊपर हम आलोकपात नहीं करेंगे। बस यही कहेंगे कि महाराष्ट्र पुलिस का ये क्या हो गया है कि वो लोग पूरा एक माफिया गैंग बन चुके हैं, क्योंकि इतना सारा घटना एकत्रित होने के बाद महाराष्ट्र पुलिस सुशांत सिंह राजपूत के केस में अभी तक कोई भी एविडेंस नहीं दे रहा है। उन लोगों ने जो फेक पुलिस वाले का जो थ्योरी उठा था उसके रिलेटेड कोई बात नहीं करता है। उसके साथ साथ गणेश जी को ले जाके उनको इंजेक्शन दे देता है, उसके बाद कोई बात नहीं करते। तो हो क्या गया है आखिर में महाराष्ट्र में चल क्या रहा है? पर इनमें से अच्छी खबर तो यह है कि मिस्टर विवेकानंद गुप्ता ने उनको हेल्प करने के लिए रेडी हो गए, यानी गणेश जी को हेल्प करने के लिए रेडी है। तो उन्होंने एक रिप्लाई दिया है, उन्होंने उनको कहा है कि अगर आप चाहते हैं तो मैं आपको हेल्प करने के लिए रेडी हूं, बस आप अपना कंप्लेन तैयार कीजिए, क्या हुआ था, किस दिन हुआ था, कितना जन मिलके हुआ था, क्या हुआ, तो पूरा जो डिटेल है वो डिटेल लेके एक कंप्लेन तैयार कीजिए, उसके बाद हम क्या कर सकते हैं हम देखते हैं, तो हम आपके साथ हैं। तो जिसके लिए थोड़ा सा उम्मीद जगता है कि हाँ कुछ ना कुछ हो सकते हैं, शायद उनकी लाइफ अगर हो तो सेफ हो सकते हैं। इस केस में सबसे बड़ा सवाल तो यह है कि अगर जनता को कुछ होता है तो जनता तो जाएगा पुलिस के पास ही ना, कि वो पीएम के पास जाएगा, पीएम ऑफिस में जाएगा। तो अगर पुलिस के पास जाने के बाद अगर पुलिस के पास से किसी को कोई हेल्प नहीं मिल रहा है, अगर पुलिस ही माफिया बन चुका है तो फिर क्या करेंगे, तो फिर तो दिक्कत हो जाएगा। और ये जो चीज है, ये चीज को सरकार को देखना होगा, क्योंकि सरकार पूरा जनता को लेके चलते हैं, सरकार जनता की भलाई के बारे में सोचना चाहिए। तो उम्मीद रखूंगा कि महाराष्ट्र सरकार की तरफ से कुछ पॉजिटिव न्यूज आएगा, गणेश जी को सेव कर लिया जाएगा। और उम्मीद करूंगा कि गणेश जी सेफ हो और मिस्टर गुप्ता ने जो उनकी हेल्प की हाथ बढ़ा दिए हैं तो डेफिनेटली वो तो अभी सेफ हो सकते हैं। तो दोस्तों ये केस में आप लोग क्या सोचते हैं, आप लोगों का राय क्या है, मुझे कमेंट सेक्शन पर कमेंट कर दीजिएगा कि आप लोगों को क्या लगता है कि केस क्या हो सकते हैं। तो डेफिनेटली आप लोगों का ओपिनियन जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो डेफिनेटली मुझे कमेंट सेक्शन पर कमेंट कर दीजिए। मिलेंगे मेरा नेक्स्ट किसी वीडियो पे, टिल then सबको खुश रहिएगा, बढ़िया रहिएगा, टाटा।